सुकमा में डी आर जी जवानों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में पांच लाख नक्सली हुआ था ढेर और पांच लाख इनामी नक्सली ढेर हुआ है और पांच लाख इनामी नक्सली सी सी मेंबर मुचाकी मंडुगू ढेर। Vistaar News के पास मुठभेड़ के बाद का वीडियो भी है। फिलहाल आपको ये बड़ी खबर अब सुकमा से बता दें, डी आर जी जवानों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है और इस मुठभेड़ में पांच लाख इनामी नक्सली ढेर हुआ है। उस नक्सली का नाम मुचाकी मंडुगू है, सी सी मेंबर है वो, और वो ढेर हो चुका है। Vistaar News के पास इस मुठभेड़ के बाद का वीडियो भी है। तो लगातार ऐसी तस्वीरें निकल कर आ रही हैं जहां नक्सलियों और जवानों के बीच मुठभेड़ की खबरें और नक्सलियों को नुकसान होता हुआ एक बार फिर, जहां पर पांच लाख का इनामी नक्सली इस मुठभेड़ में ढेर हो गया और तमाम वो चीजें जो हथियार भी बरामद हुए हैं उनकी तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं और Vistaar News के पास इस मुठभेड़ का वीडियो भी है। और इसी के साथ नक्सली मुठभेड़ से जुड़ी हुई एक और खबर आपको Narayanpur से बता दें, जहां के अबूझमाड़ में सुरक्षा कर्मियों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है और इस मुठभेड़ में दो महिला नक्सली समेत कुल नौ नक्सली मारे गए हैं। नक्सलियों के शव को बरामद कर लिया गया है। मौके से ए के सैंतालीस समेत भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद हुआ है और ये मुठभेड़ छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के सीमावर्ती इलाके टेक टेकमेटा में और काकुर के जंगलों में हुई है। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें, नक्सली मुठभेड़ से जुड़ी ये खबर Narayanpur से है, जहां अबूझमाड़ में सुरक्षा कर्मियों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई और इस मुठभेड़ में दो महिला नक्सली समेत कुल नौ नक्सली मारे गए। नक्सलियों के शव भी अब बरामद कर लिए गए।
मुठभेड़ के पश्चात अब तक सर्चिंग में कुल सात माओवादियों के डेड बॉडी रिकवर किए गए थे। उनमें से संभवतः या दो या तीन महिला माओवादी का भी डेड बॉडी होने का संभावना बताया जा रहा है। अभी भी लगातार सर्चिंग जारी है, जैसा ए के फोर्टी सेवन सहित और काफ़ी बड़ी मात्रा में आर्म्स एमुनिशन भी रिकवर किए गए थे।
तो छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद के खात्मे को लेकर डिप्टी सी एम अरुण साव का बयान भी सामने आया है। Vistaar News से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि नक्सलवाद को खत्म करने के लिए हमारी सरकार बहुत गंभीर है और उन्होंने क्या कुछ कहा है आपको वो सुनाते हैं।
छत्तीसगढ़ को नक्सलवाद बनाएंगे, उस दिशा में हमारी सरकार गंभीर है। केंद्र सरकार का पूरा सहयोग मिल रहा है। बस्तर के विकास के लिए वहाँ शांति आवश्यक है और इसलिए हमारी सरकार इस दिशा में बहुत गंभीरता से कार्रवाई कर रही है।
आगे और भी बहुत कुछ ऑपरेशंस जो होने हैं और लगातार चुनाव को देखते हुए भी आप लोग चल रहे हैं, तो क्या लग रहा है आगे जो नक्सल है उसको समेट लिया जाएगा, सीमित कर दिया जाएगा?
और निश्चित रूप से नक्सलवाद पूरी तरह से समाप्त करेंगे और बस्तर में शांति और विकास का मार्ग प्रशस्त करेंगे।
कांग्रेस लगातार ये दावा करती थी कि जो नक्सल है उसको हमने पीछे धकेला है, उस पर क्या कहना?
कांग्रेस तो झूठ बोलने का काम करती है।
पालने पोसने का काम किया कांग्रेस पार्टी ने और दो हज़ार अठारह में जो बहुत छोटे से हिस्से में सिमट गए थे वो फिर शहरों तक आए और कांग्रेस ने तो पालन पोषण ही किया है।
और इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ संजय ठाकुर लाइव जुड़ गए। संजय, क्या रुख करेंगे? संजय, मुठभेड़ हुई है और नौ नक्सली मारे गए, दो महिला नक्सली और सात जो पुरुष नक्सली वो मारे गए। और क्या कुछ अपडेट है इस पूरी खबर पर?
प्रतिज्ञा, बहुत बड़ी मुठभेड़ है। विजय शर्मा गृहमंत्री ने अभी बताया है कि इस मुठभेड़ में नौ नक्सली मारे गए, जिसमें तीन महिला हैं, छह पुरुष माओवादी हैं। सबसे खास बात जो है और सबसे आ, जो कि कोई जवान इस मुठभेड़ में जो है वो घायल नहीं हुआ, ये बहुत राहत की बात है जो जानकारी फिलहाल विजय शर्मा ने दी है। लेकिन मेरी अभी पुलिस के आला अधिकारियों से बात हो रही थी, उनका कहना है कि फिलहाल अब भी जवान जंगलों में है, सर्च ऑपरेशन चल रहा है और ये संख्या और बढ़ सकती है। कई और नक्सली इस मुठभेड़ में घायल हुए हैं तो ये संख्या भी और बढ़ सकती है। एक ए के फोर्टी सेवन बंदूक मिली है जवानों को। इसके अलावा भारी संख्या में वहां से नक्सल सामग्री और हथियार जवानों ने बरामद किया है। तो अभी अपडेट ये है कि जवान फिलहाल जंगलों में सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। ये जो पूरा इलाका है ये छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के बॉर्डर पर है, तो यहाँ से नक्सली अक्सर इंटर स्टेट जो है यहाँ से अपना ऑपरेशन चलाते थे। यहाँ नक्सली छत्तीसगढ़ में घटनाओं को अंजाम देकर महाराष्ट्र भाग जाते थे। तो ऐसे समय में फोर्स ने इस बार उनके बहुत मजबूत गढ़ में जाकर ये इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया है। तो पुलिस के आला अधिकारी लगातार इस मुठभेड़ पर नजर रखे हुए हैं। वो जानते हैं कि इलाका कितना खतरनाक है और इलाके में नक्सलियों की कितनी मजबूत पकड़ है। यही वजह है कि फिलहाल पुलिस के आला अधिकारी इस मामले में बहुत ही बच बच कर बयान दे रहे हैं। लेकिन ताज़ा अपडेट यही है प्रतिज्ञा कि इस पूरे मुठभेड़ में नौ नक्सली मारे गए हैं, जिसमें तीन महिला हैं, छह पुरुष नक्सली हैं और कई बड़े नक्सली कैडर इस मुठभेड़ में मारे गए हैं। ऐसी जानकारी भी सामने आ रही है।
बिल्कुल संजय, आप लगातार सुबह से इस खबर पर बने हुए हैं।
प्रतिज्ञा
क्या कोई सुरक्षा बल के अधिकारी भी कोई है जो घायल हुए हैं? क्योंकि आप ये बता रहे हैं कि नौ नक्सली तो मारे गए, लेकिन सर्च ऑपरेशन अब भी जारी है और भी इसमें संख्या बढ़ सकती है, तो क्या कुछ नुकसान सुरक्षा बलों के को भी हुआ है?
ये सबसे अधिक राहत बात यही है प्रतिज्ञा कि अभी तक जो जानकारी है कि कोई भी जवान इस मुठभेड़ में घायल नहीं हुआ है। और देखिए, यही सबसे महत्वपूर्ण बात है। पिछले चार महीने से बस्तर में जो पैटर्न है पुलिस का, जवानों का, ये पूरी तरह से बदल गया है। जवान लगातार अब नक्सलियों के आधार इलाकों में जा रहे हैं, बड़ी मुठभेड़ को अंजाम दे रहे हैं। लेकिन सबसे खास बात ये, सबसे राहत की बात यह है कि बिल्कुल सुरक्षित वापिस आ रहे हैं और यही सबसे राहत की बात है। तो इससे एक बात तो साफ होती है कि जवानों ने अपनी रणनीति में बहुत बड़ा बदलाव किया है, वरना ये वही बस्तर है जहां हमने छिहत्तर जवानों की शहादत देखी, हमने छप्पन जवानों की शहादत देखी।
बिल्कुल बिल्कुल संजय, तो आप नजर बना के रखिएगा और जैसा आपने बताया कि अभी भी सर्चिंग जारी है, तो आगे क्या कुछ अपडेट होगा ये अपडेट भी आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया संजय तमाम जानकारी के लिए।